नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों मेरा नाम है हर्ष और एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने channel Harsh your CSC guider पर। तो दोस्तों आज की वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं cds exam के बारे में। पूरी डिटेल में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों cds exam के बारे में, इसकी पोस्ट के बारे में, cds होता क्या है, पूरी डिटेल में इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसी काफी सारी वीडियोस आपके लिए लाता रहता हूं दोस्तों और आगे भी लाने वाला हूं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और चलिए दोस्तों आज की वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पे कि cds exam होता क्या है। cds का मतलब होता है कॉमन डिफेंस सर्विस एग्जाम। अगर मान लीजिए आप इंडियन नेवी में, इंडियन आर्मी में या फिर इंडियन एयरफोर्स में अगर आप एज ए ऑफिसर ज्वाइन करना चाहते हो तो आपको ये cds exam क्लियर करना होगा। ये काफी इंपॉर्टेंट है अगर आप इंडियन एयरफोर्स, नेवी या फिर आर्मी में एज ए ऑफिसर ज्वाइन करना चाहते हो तो। ये एग्जाम यूपीएससी के द्वारा साल में दो बार आपके कंडक्ट कराए जाते हैं। cds exam के थ्रू आप आईएमए यानी इंडियन मिलिट्री एकेडमी, एएफए यानी एयरफोर्स एकेडमी, आईएनए यानी इंटीग्रेटेड फाइनेंशियल एडवाइस सिस्टम और या फिर ओटीए ऑफिसर ट्रेनिंग एकेडमी को ज्वाइन कर सकते हो और आर्मी, नेवी या फिर एयरफोर्स में एक ऑफिसर बन सकते हो। अगर हम यहाँ पे बात करें आपकी Selection process की तो देखिए सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होता है। रिटन एग्जाम क्लियर होने के बाद सेकंड जो पॉइंट होता है, सेकंड जो स्टेप होता है वो होता है आपका एसएसबी इंटरव्यू का। अगर आपका एसएसबी इंटरव्यू क्लियर हो जाता है तो थर्ड जो पॉइंट है वो है आपका मेडिकल एग्जाम का। और अगर आप मेडिकल एग्जाम भी क्लियर कर देते हो तो फाइनल आपकी मेरिट लिस्ट लगने के बाद आपकी ज्वाइनिंग लेटर आपको मिल जाता है। यहाँ पे अगर हम बात करें एग्जाम की, देखिए आईएमए, एएफए और आईएनए के लिए अगर आप अप्लाई करते हो तो यहाँ पे आपको तीन पेपर फेस करने होंगे जो कि होंगे आपके इंग्लिश के, जीके के और मैथ के। हर एक एग्जाम आपका 100 नंबर का होता है जिसके लिए आपको दो घंटे मिलते हैं एग्जाम करने के लिए। और अगर आप मान लीजिए ओटीए चेन्नई के लिए अप्लाई करते हैं जो कि mostly girls female candidate apply करता है, तो यहाँ पे आपको दो एग्जाम फेस करने पड़ते हैं जो कि होते हैं इंग्लिश के और जीके के। तो गाइज ये तो बात हो गई cds exam की कि cds exam होता क्या है, इसका प्रोसेस क्या है। तो गाइज ये तो बात हो गई cds exam की। अब हम बात करते हैं कि आप cds exam के लिए आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, क्या आपकी क्वालिफिकेशन, एज लिमिट और आप किस पोस्ट के लिए एलिजिबल हो। तो गाइज आपके यूपीएससी cds के ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल होने स्टार्ट हो चुके हैं, जिसकी स्टार्टिंग डेट है आपकी 22 दिसंबर और जो लास्ट डेट है दोस्तों वो है आपकी 11 जनवरी शाम के छः बजे तक। इसकी अगर हम बात करें यहाँ पे फीस की, तो आपकी जो जनरल और ओबीसी की फीस रहेगी वो रहेगी आपकी 200 और यहाँ पे अगर आप एससी, एसटी या फीमेल कैंडिडेट है तो यहाँ पे आपको कोई फीस पे नहीं करनी होगी। अगर यहाँ पे हम बात करें एग्जाम डेट की, तो देखिए यहाँ पे आपको एग्जाम डेट भी दी हुई है जो कि है आपकी 10 अप्रैल और एडमिट कार्ड जो अवेलेबल होंगे आपके वो होंगे मार्च 2022 में। तो इस यहाँ पे अगर हम बात करें पोस्ट की, तो यहाँ पे देखिए आप आईएमए यानी इंडियन मिलिट्री एकेडमी के लिए अप्लाई कर सकते हो, आईएनए यानी इंडियन नेवल एकेडमी के लिए अप्लाई कर सकते हो, एयरफोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हो, ओटीए के लिए अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पे आप सभी के लिए अप्लाई कर सकते हो अगर आप एज और क्वालिफिकेशन के हिसाब से यहाँ पे एलिजिबल हो तो। यहाँ पे अगर हम बात करें वैकेंसीज की, तो देखिए यहाँ पे आईएमए की आपके पास 100 वैकेंसीज हैं, आईएनए की आपके पास 22 वैकेंसीज हैं, एयरफोर्स की 32 और ओटीए की 174 मेल कैंडिडेट और 17 फॉर फीमेल कैंडिडेट के लिए। अब हम यहाँ पे बात करते हैं आपकी एज लिमिट की। तो देखिए आईएमए के लिए जो आपकी एज लिमिट इन्होंने दी हुई है वो है 2 जनवरी 1999 से लेकर 1 जनवरी 2004 के बीच आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। उसके अलावा अगर हमें बात करें आईएनए के लिए, तो यहाँ पे आपकी 2 जनवरी 1999 से लेकर 1 जनवरी 2004 के बीच आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। और अगर हम बात करें एयरफोर्स की, तो यहाँ भी आपकी डेट ऑफ बर्थ 2 जनवरी 1999 से लेकर 1 जनवरी 2004 के बीच आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। लेकिन अगर हम बात करें ओटीए ऑफिसर ट्रेनिंग एकेडमी की, तो यहाँ पे ओटीए के लिए आपको एज लिमिट जो है आपकी वो है आपकी 2 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर 1 जनवरी 2004 तक, मतलब यहाँ पे आपको एक साल एक्स्ट्रा मिलता है और एक साल मतलब दो चांस एक्स्ट्रा। तो गाइज अब हम बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। देखिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं आईएमए के लिए, तो यहाँ पे आपके पास पास या अपीयरिंग होनी चाहिए बैचलर डिग्री कोई भी स्ट्रीम से। लेकिन अगर यहाँ पे बात करें, देखिए अगर फिफ्थ सेमेस्टर आपका है, अगर आप फिफ्थ सेमेस्टर में अभी पढ़ रहे हैं तो ही आप यहाँ पे ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, आप यहाँ पे ज्वाइनिंग कर सकते हो। अगर आप फिफ्थ सेमेस्टर में हैं और आपके बैक है, आपकी जो प्रीवियस जो भी आपके सेमेस्टर थे वहां पे अगर आपके री है, रीअपियर है, तो भी आप ये फॉर्म में ज्वाइनिंग नहीं कर सकते टेस्ट क्लियर होने के बाद भी। और अगर मान लीजिए आप फर्स्ट या सेकंड ईयर में हैं या फिर किसी सेमेस्टर में हैं, तो आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, एग्जाम दे सकते हो, लेकिन एग्जाम क्लियर होने के बाद भी आप यहाँ पे ज्वाइनिंग नहीं कर सकते। तो यहाँ पे पॉइंट ये है दोस्तों, अगर मान लीजिए आप फिफ्थ सेमेस्टर में, बाकी के आपके सेमेस्टर, बाकी के जो चार सेमेस्टर है वो आपके क्लियर हैं, तो यहाँ पे एग्जाम क्लियर होने के बाद ज्वाइनिंग कर सकते हो। प्लस लेकिन अगर आप किसी प्रीवियस ईयर में है, फर्स्ट या सेकंड ईयर में है या फिर कोई सेमेस्टर में है, तो भी आपको ये फॉर्म अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि अगर आपका एग्जाम क्लियर यहाँ पे होता है तो भी आपको ये एग्जाम देना चाहिए, क्योंकि अगर आपका एग्जाम क्लियर होता है या नहीं होता है ये बात की बात है, लेकिन इसका एग्जाम का एक्सपीरियंस आपको हो जाएगा, तो इसके लिए जब आप एलिजिबल होगे तो आपके लिए काफी आसान होगा ये एग्जाम क्रैक करना। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे आईएनए के लिए, तो आईएनए की अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे आपके पास होना चाहिए पास या appearing bachelor degree in engineering at any recognised university, मतलब यहाँ पे आपके पास इंजीनियरिंग होनी चाहिए। उसके बाद बात करें यहाँ पे एयरफोर्स की, तो एयरफोर्स में आपके पास bachelor degree in any stream with physics chemistry, sorry physics and math in tenth plus two, मतलब यहाँ पे आपके पास बैचलर डिग्री भी होनी चाहिए और ट्वेल्थ में आपके पास फिजिक्स और मैथ एज ए सब्जेक्ट होना चाहिए, या बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग भी हो सकती है। उसके बाद अगर यहाँ पे बात करें ओटीए के लिए, तो यहाँ पे देखिए पास्ट या appearing bachelor degree in any stream at any recognised university. उसके बाद यहाँ पे बात करें ओटीए के लिए, तो यहाँ पे आपके पास past appearing bachelor degree in any stream at any recognised university, मतलब यहाँ भी आपके पास बैचलर डिग्री पास होनी चाहिए, अपीयरिंग में होनी चाहिए। तो दोस्तों ये बात हो गई आपकी फॉर्म की डिटेल्स के बारे में कि आपकी एलिजिबिलिटी क्या होगी, डेट क्या रहेगी, फीस क्या रहेगी। अब हम बात करते हैं फॉर्म आप अप्लाई कैसे कर सकते हो। तो देखिए ये लिंक का जो ये साइट है इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्टली वहां से जाके इस साइट पे आ सकते हो। इस साइट पे आने के बाद आपको कोई डाउट रहता है तो आप यहाँ से डाउनलोड, देखिए नोटिफिकेशन है, यहाँ पे आप डाउनलोड करके नोटिफिकेशन उसको अच्छे से पढ़ सकते हो, समझ सकते हो। अब मैं बताता हूँ आपको फॉर्म अप्लाई कैसे करना है। देखिए अप्लाई ऑनलाइन क्लिक here पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आपके पास दो ऑप्शन आते हैं, एक है एनडीए के लिए और एक है cds के लिए। तो अभी हमें अप्लाई करना है cds के लिए, तो मैं करूंगा यहाँ पर क्लिक। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसे इंस्ट्रक्शन खुल जाएंगे, आपको सारे इंस्ट्रक्शन ध्यान से पढ़ लेने हैं एक बार। पढ़ने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ येस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे डालना है आपको अपना नाम, उसके बाद आपका gender, date of birth, father name, mother name, nationality, आप मैरिड है, अनमैरिड है, उसके बाद कम्युनिटी आपकी, do you belong to minority, या फिर यहाँ पे जैसे मान लीजिए अगर आप कैटेगरी सिलेक्ट करोगे, करेक्टर सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे डालना होगा आपको आपका सर्टिफिकेट नंबर कास्ट का। उसके बाद यहाँ पे आपको अथॉरिटी, मतलब जो आपके सर्टिफिकेट है उसके नीचे एक सिग्नेचर होगा, स्टैंप होगा, वो स्टैंप किसका है वो यहाँ पे लिखना होगा। उसके बाद सर्टिफिकेट की डेट लिखनी होगी और यहाँ पे आपको करना होगा कि आप माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं या नहीं, तो यहाँ पे नो करना है आपको। उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करनी है आपकी क्वालिफिकेशन। तो देखिए यहाँ पे अपने पास तीन ऑप्शन है कि आप पास्ड हैं, अपीयर्ड हैं या appearing in the final year degree, और आपके पास ट्वेल्थ में फिजिक्स और मैथ थी, तो आपको करना है फर्स्ट पर क्लिक। अगर आप इंजीनियरिंग ग्रेजुएशन डिग्री कर रहे हैं तो आपको करना है सेकंड पर क्लिक, और अगर आपके पास ग्रेजुएशन या आप, आपकी अपीयरिंग में है और ट्वेल्थ आपने फिजिक्स और मैथ को छोड़कर किसी अगर अदर सब्जेक्ट से यहाँ पे क्लियर की है तो उसके बाद यहाँ पे आपको डालना है आपका एड्रेस। एड्रेस डालने के बाद यहाँ पे डालना है आपको ना फ़ोन नंबर, मेल आईडी, और यहाँ पे आपको कर देना है कंटिन्यू पर क्लिक। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे आपको एक अपनी आइडेंटिटी देनी है, Aadhaar card, driving licence, PAN card, passport, आप कुछ भी यहाँ पे दे सकते हो। आधार कार्ड अगर आपके पास है तो यहाँ पे आधार कार्ड पर क्लिक करके आपको यहाँ पे डालना है आपका आधार कार्ड का नंबर, और दोबारा आपको रीड एंटर करना है यहाँ पे आपका आधार कार्ड का नंबर।
उसके बाद ये आपको पढ़ लेना है, do you hold valid current commercial pilot licence issued by DGCA, no. उसके बाद यहाँ पे डालनी है आपको अपनी प्रेफरेंस, जो भी आपकी प्रेफरेंस है ये आपको अपने हिसाब से डाल लेनी है। डालने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब देखिए मेरे पास यहाँ पे एक एरर आता है, as per your education qualification you can not OPT and NA, please enter zero against NA. तो मतलब मैं यहाँ पर एनए के लिए अप्लाई नहीं कर सकता, तो मुझे यहाँ पे टाइप करना होगा जीरो। उसके बाद मैं कंटिन्यू करूंगा। अब यहाँ पे मेरा फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो चुका है। मुझे क्या करना है, नीचे कैप्चा कोड डालना है। यहाँ पे कैप्चा कोड डालने के बाद मुझे सबमिट कर देना है ये। और जैसे ही मैं I agree पर क्लिक करूंगा तो मुझे यहाँ पे मेरा आईडी पासवर्ड मिल चुका है। अब मुझे क्या करना है, आईडी पासवर्ड को करना है कॉपी, और कॉपी करने के बाद मुझे क्लिक करना है यहाँ पर सेकंड पार्ट के लिए। सेकंड पार्ट पर जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे आपसे रजिस्ट्रेशन नंबर पूछेगा, डेट ऑफ बर्थ पूछेगा आपकी, आपको यहाँ पे एक कैप्चा कोड डालना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे पूछेगा आपसे आपकी फोटो, सिग्नेचर और आधार कार्ड। आधार कार्ड मतलब जो आइडेंटिटी आपने वहां पे सिलेक्ट की थी, मान लीजिए डीएल किया था तो यहाँ पे डीएल लगाना पड़ेगा, पैन कार्ड किया था तो यहाँ पे पैन कार्ड आपको अपलोड करना पड़ेगा। जो भी आपने वहां पे सिलेक्ट किया था वही यहाँ पे आपको आईडी अपलोड करनी पड़ेगी। यहाँ पे फीस मेरी नहीं कटी क्योंकि मैंने यहाँ से एससी से अप्लाई किया था। अगर यहाँ पे आप मान लीजिए जनरल या ओबीसी से अगर अप्लाई, अप्लाई करते हो तो इस स्टेप से पहले आपका एक फीस का स्टेप आता है, वहां पे आप फीस सबमिट करने के बाद इस स्टेप पर आ जाओगे। एक चीज और मैं आपको बता देता हूँ, जो फोटो का फॉर्मेट है वो आपका जेपीजी या जेपीईजी में होना चाहिए और जो आप आपका जो आईडी कार्ड लगाओगे यहाँ पे वो आपका पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए। अब मैं आपको साइज की अगर हम यहाँ पे बात करें, देखिए यहाँ पे आप साइज भी देख सकते हो। यहाँ पे जो आपका साइज है वो 200 डीपीआई में स्कैन होना चाहिए और उसका जो साइज है वो आपका साढ़े तीन सौ बाय साढ़े तीन सौ होना चाहिए। सबसे पहले आपको पेंट ओपन करना है। पेंट में आपको जो भी फाइल यहाँ पे साइज सेट करना है वो यहाँ पे आपको चूज कर लेनी है। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन है रीसाइज का, आपको इस पर क्लिक करना है सिंपली। उसके बाद पिक्सल में जाना है। पिक्सल में जाने के बाद यहाँ पे आपको मेंटेनेंस पर आपको यहाँ पे क्लिक करके ये हटा देना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है 350 और 350, 350, 350 करने के बाद आप यहाँ पे ओके पर क्लिक करोगे तो ये आपका साइज सेट हो चुका है। सिंपली आप इसको सेव कर लोगे। सेव करने के बाद आप डायरेक्ट उस पेज पे आना है आपको और पेज पे आने के बाद यहाँ पे आपको फोटो, सिग्नेचर और पीडीएफ अपलोड कर देनी है। और अगर आपको नहीं पता कि यहाँ पे पीडीएफ कैसे बनानी है तो उसके लिए मैंने वीडियो बना रखी है, आप वहां से जाके पता कर सकते हैं कि आप पीडीएफ कैसे कन्वर्ट कर सकते हो एक जेपीजी फाइल को। सारे डॉक्यूमेंट अटैच करने के बाद जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा पेज आ जाएगा जहां पे आप यहाँ पे आपकी फोटो होगी, यहाँ पे आपका सिग्नेचर होगा और यहाँ पे आपकी आईडी होगी। सारे डॉक्यूमेंट सबमिट होने के बाद आपको नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है और कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे दोबारा से आपको वही आईडी कार्ड डाल, आईडी नंबर डालना है जो आपने पहले डाला था।
और उसके बाद यहाँ पे चूज करना है आपको अपना एग्जाम सेंटर। तो यहाँ पे आप जो भी एग्जाम सेंटर चूज करना चाहते हो वो यहाँ पे कर सकते हो। और उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके I have read declaration and agree पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। तो ये आपके पास आ चुका है फॉर्म का प्रिंट आउट, ये आपको निकाल लेना सिंपली। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिएगा।